साथियों, Krishi Vigyan में आप सबका स्वागत है। साथियों, आज Krishi Vigyan में एक और रसायन के बारे में हम एक और टेक्निकल के बारे में जानेंगे जिसका नाम है Bispyribac sodium 10 SC। इसके बारे में इसकी जनरल इन्फॉर्मेशन, इसकी मात्रा क्या होनी चाहिए, एप्लीकेशन का तरीका क्या होना चाहिए और इसका मोड ऑफ एक्शन क्या है और खरप ये किन किन खरपतवारों को मारता है। पहली बात तो ये पोस्ट इमरजेंस herbicide है। herbicide यानी खरपतवारनाशी, घास को मारने की दवा। पोस्ट इमरजेंस का मतलब घास उगने के बाद। ब्रॉड स्पेक्ट्रम है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम का मतलब ये काफ़ी घासों को, कई सारी घासों को अकेला मारता है। सिस्टेमिक, सिस्टेमिक का मतलब ये हुआ कि ये घास के अंदर घुस जाएगा और घुसने के बाद उसको ख़त्म कर देगा। सेलेक्टिव का मतलब क्या है, ये चुन के सिर्फ और सिर्फ उन्हीं खरपतवारों को मारेगा जिनके लिए बना है और धान के पौधे पे हमारे कोई फ़र्क नहीं आएगा, तो इसको बोलते हैं सेलेक्टिव herbicide. और बात करें कि ये Bispyribac sodium किन किन खरपतवारों को नष्ट करता है, तो Eclipta alba, Ludwigia parviflora, Monochoria vaginalis, इसके अलावा Echinochloa colona, Echinochloa crusgalli, Cyperus iria, Cyperus difformis, इन सबको ख़त्म करता है। और स्फेनोक्लिया जिलेनिका, अल्टरनेंथ्रा फ्लैगजरॉइड्स, इस्चेमम रोगोसम और फेम्ब्री स्टाइलिस मिलेसिया, यानी ये इन सभी घासों को ख़त्म करने का काम करता है Bispyribac sodium. अगर हम बात करें इसकी मात्रा की, इसकी कितनी मात्रा प्रयोग करनी चाहिए, तो इसकी 80 से 100 एम एल मात्रा पर एकड़ में प्रयोग करनी चाहिए। ज़्यादातर ये 100 एम एल की पैकिंग में आता है, तो क्या इसको 100 एम एल प्रति एकड़ प्रयोग करते हैं और करना चाहिए। इसके एप्लीकेशन मेथड की बात करें तो इसको किस प्रकार से प्रयोग करना चाहिए खेत में, तो प्रयोग करने का तरीका ये है, आप जो Bispyribac sodium है उसका घोल तैयार कर लीजिए और जो 16 लीटर टंकी है वो टंकी या फिर बड़ी वाली टंकी में 100 लीटर पानी भर लीजिए और 100 लीटर पानी भरने के बाद वो जो हमने घोल तैयार किया है इसमें मिला दीजिए और समान रूप से स्प्रे कर दीजिए। ध्यान रहे, फ्लैट फैन नोजिल या कट नोजिल, जिसके आगे कट बना रहता है, जो मतलब कि बूंद बूंद करके फुहारा नहीं बनाता है, उसका प्रयोग नहीं करना है।
तो इस प्रकार के नोजल का प्रयोग करना है। और प्रयोग कब करना है, कैसे करना है, तो सब प्रयोग करने से पहले आपको ध्यान रखना है कि इसमें जो ये पानी भरा हुआ है इसको निकाल दीजिए और खेत थोड़ा सूख जाए। सूखने के बाद हमें खेत सूखने के बाद यानी नमी रहनी चाहिए खेत में और सूखना नहीं चाहिए, तब इसका प्रयोग करना चाहिए। और ध्यान रहे, प्रयोग करने से के बाद लगभग 24 घंटे बारिश ना हो। अगर बारिश होने वाली है तो क्या करो, आप इसका एप्लीकेशन मत करना। और क्या है, इसको अप्लाई करने के बाद लगभग दो से तीन दिन बाद जो है आप अपने खेत की सिंचाई कर सकते हो। तो ये इसके प्रयोग करने का तरीका हो गया। अगर हम Bispyribac sodium की मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो ये खरपतवार की पत्ती और जो फोलिएज ऊपरी भाग है उससे अब्जॉर्ब होता है और सिस्टम में उसके जाके और पूरे प्ला जो घास है, जो वीड है, उनको ख़त्म कर देता है। इसमें जो प्रोटीन बनाने का काम है वो ख़त्म हो जाता है। अगर हम बात करें कि ये कौन-कौन सी कंपनियां बनाती हैं, तो इसको बनाने वाली यानी Bispyribac sodium 10% SC बनाने वाली कंपनियां बायर एडोरा नाम से बनाती है, पी आई नॉमिनी गोल्ड से नाम से बनाती है, यूपीएल स्ट्राइडर नाम से बनाती है, इफ्को एमसी योको जुना नाम से बनाती है, आईआईएल ग्रीन लेबल से नाम से बनाता है और पारिजात ओरिएंटल नाम से बनाता है। सबसे पहले इस टेक्निकल या इस केमिकल को इंडिया में लॉन्च करने का जो श्रेय जाता है वो नॉमिनी गोल्ड को जाता है, यानी जो पीआई कंपनी है वो सबसे पहले नॉमिनी गोल्ड नाम से इंडिया में लॉन्च हुआ था। उसके बाद कई सारी कंपनियों ने इसको बनाया। साथियों, उम्मीद है ये Bispyribac sodium 10% SC का लेक्चर आपको पसंद आया होगा और मिलते हैं किसी और दिन किसी और जानकारी के साथ। Thank you, thank you very much.